एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका स्वागत है। यह आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है। पठान कोट से खजियार तक की दूरी लगबग 100 किलोमेटर है। तथा पठान कोट से खजियार तक टेक्सी से जाने में लगबग 3-3.5 गंटे का समय लगता है। टेक्सी का सामने किराया 2,000-2,500 रुपे के बीच होता है। आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं। यदि आप लगजरी टेक्सी बुक करेंगे तो किराया 3,500 रुपे के करीब पड़ेगा। एक बात ध्यान में रखें कि आप अपने शहर से पठान कोट आने के लिए एसी ट्रेन का चेहन कीजिए जो आपको पठान कोट दिन में छोड़ दें। इससे सबसे बड़ा फाइदा यह होगा कि आप शाम होने से पहले खजियार पहुंच जाएंगे तता शाम के समय खजियार की अपरतिम सुन्दरता का लुट्फ उठा पाएंगे तता शाम के समय खजियार का संसिट देख पाएंगे। अब आपके मन में ये सवाल उत्पन हो रहा होगा कि खजियार की जगए डलोजी में क्यों न रुका जाए क्योंकि डलोजी खजियार के पास ही है तता बड़ा शेहर भी है इसका जवाब यह है कि खजियार में आपको होटल बहुत सस्ते मिलेंगे तता डलहोजी से खजियार आने तता जाने में आपका समय भी बहुत ज़्यादा खराब होगा टेक्सी का किराया भी ज़्यादा लगेगा तता खजियार घुमने का आपको ज़्यादा समय भी नहीं मिलेगा इसलिए हमारा सजेशन है कि आप खजियार में ही रुकिएगा आप खजियार में होटल दो दिन के लिए अनलाइन बुक कीजिएगा क्योंकि खजियार को अच्छे से एक्स्प्लोर करने में आपको इतना समय तो लगेगा ही लगेगा आप पठान कोर से टेक्सी से लगबग शाम को पाँच बज़े तक खजियार पहुँच जाएंगे आप होटल खजियार जिल के पास ही लीजिएगा ताकि आप 5-10 मिनट में खजियार के मेदान तता जिल तक पहुँच जाएं आप अपने होटल में चेक इन कीजिए तता चाए कॉफी पीने के बाद आप होटल से बाहर खजियार घुमने पेदल निकल जाएए तता खजियार जिल के पास बेटकर संसेट का आनल लीजिए अंधेरा होने के बाद आप खजी जील के पास इस्तित किसी रेस्टोरेंट में केंडल लाइट डिनर करें आप चाहें तो अपनी होटल में भी डिनर कर सकते परन्तु यदि आप खजी जील के पास के किसी रेस्टोरेंट में डिनर करेंगे तो यह डिनर आपको अपने पूरे जीवन भर याद रहेगा डिनर के बाद आप अपने होटल में रेस्ट करें इस प्रकार खजियार अर्थात मीनी स्विट्जर लेंड में आपका पहला दिन समाप्त होता है अगले दिन आप सुभ़ का ब्रेकफास्ट अपनी होटल के कमरे में बालकनी हथवा ब्रेकफास्ट एरिया में देवदार के पेड़ों तथा वादी को देखते भे करें इसके बाद आप तयार होकर खजी जील तता खजियार के मेदान में आ जाएं तथा वहाँ होने वाली activities को अपने बच्चों तथा अपने परिवार के साथ enjoy करें आप यहाँ flying fox adventure sports का भी आनन लीजिएगा जिसमें आपको रसिस से बांद कर देवदार के पेडों के बीच जुलाए जाता है आप adventure jorbing ball horse riding तथा paragliding का भी आनन लीजिएगा paragliding का rate बहुत जादा बताए जाता है इसलिए paragliding कराने वालों से आपको जबरजस्त bargaining करनी पड़ेगी अनिता ये लोग आपको लूट लेंगे एक बात आप हमेशा याद रखेगा कि आप खजी जिल तथा खजियार के मेदान के पास जो पानी पूरी, नूडल्स तथा चाट के ठेले लगे होते हैं वहाँ से कुछ भी मत खाईएगा क्योंकि वह बहुत अनाइजिनिक होता है क्योंकि यह ठेले खजियार गाओं के लोग ही लगाते हैं तथा वह लोग साफ सफाई का बहुत कम ध्यान रखते हैं इसके चलते फूट पॉईजिनिंग की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है यदि आप बीमार पढ़ जाएंगे तो आपकी पूरी ट्रिप खराब हो जाएगी यदि आपको कुछ खाने का मन करें तो आप पेकेड बंद खादे सामागरी अथवा खजियार जिल के पास के रेस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं क्योंकि यहां का खाना आपको बीमार नहीं करेगा लंच करने के बाद आप खजी नाग टेंपल देखने जाएं खजी नाग टेंपल देखने के बाद आप शंकर भगवान का मंदिर देखने जाएं यहां भगवान शिवजी की एक 85 फीट की विशाल प्रतिमा स्थापी थे जो हिमाचल प्रदेश में सबसे उची शिवजी की प्रतिमा है इसके बाद आप गोल्डन देवी टेंपल विजिट करें गोल्डन देवी टेंपल देखने के बाद आप वापस खजी लेक पर आ जाएं तथा अपनी शाम खजी लेक परी बिताएं इसके बाद आप रात का डिनर अपनी होटल में करें तथा रेस्ट करें इस प्रकार खजी आर में आपका दूसरा दिन समापत होता है अगले दिन आप अपनी होटल में ब्रिकफास्ट करें इसके बाद आप होटल से या खजी लेक के पास इससे टेक्सी स्टेंड से डलोजी के लिए टेक्सी बुक करें इसके बाद आप अपने होटल से चेक आउट करें खजियार से डलोजी तक की दूरी केवल 24 किलोमेटर है खजियार से डलोजी तक का टेक्सी का किराया लगपक 500 रुपे से 700 रुपे के बीच पड़ेगा आपका टेक्सी वाला आपको रास्ते में साइट सींग कराता हुआ आपको डलोजी में आपकी होटल में छोड़ देगा डलोजी में आप अपनी होटल में चेक इन करें तता होटल में ही लंच करें इसके बाद आप पेदल ही डलोजी घुमने के लिए निकल जाईए तता पेदल पेदल गांधी चोक तता डलोजी का मौल रोड देखें आप चाहें तो यहाँ शॉपिंग का आनन भी ले सकते हैं यदि आपको शॉपिंग करनी है तो आप तिब्बती बाजार जरूर जाईएगा इसके बाद आप सेंट जॉन चर्च विजिट करें सेंट जॉन चर्च के पुराने पुस्तकालाई में दुरलब तस्वीरे और कई पुरानी किताबे हैं यह चर्च डलोजी के गांधी चोक के पास ही स्थी थे इसके बाद आप गांधी चोक पर ही किसी अच्छे रेस्टोरेंट में अथवा अपनी होटल में डिनर करें तथा अपनी होटल में आकर रेस्ट करें इस प्रकार आपके ट्रिप का तीसरा दिन समाप्त होता है चोथे दिन आप अपनी होटल में ब्रेक्फास्ट करें तथा डल होजी के आसपास की टूरिस्ट प्लेसेस घूमने के लिए अपनी होटल से अथवा गांधी चोक से टेक्सी बुक करें टेक्सी का किराया लगबग 1500 रुपे लगेगा डल होजी में आप लक्ष्मी नार्यान मंदिर, चामूंडा देवी मंदिर, चमेरा जिल, गरम सडक, डल होजी सामुदाईक उध्यान विजिट करें इसके बाद आप रास्ते में ही अच्छे से रेस्टोरेंट में लंच कर लें इसके बाद आप पंचपुला जर्ना, जो कि डल होजी के सबसे प्रसिद परिटक आकरशनों में से एक है, उसे देखने जाईए यह जर्ना देवदार के पेडों से घिरा हुआ है, इसके बाद आप डल होजी में रॉक गार्डन विजिट करें इसके उपरांत आप अपनी होटल में आकर डिनर करें, तता रेस्ट करें, इस प्रकार आपका चोथा दिन समाप्त होता है पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करें, तता होटल से या टेक्सी स्टेंड से धर्मशाला के लिए टेक्सी बुक करें इसके बाद आप होटल से चेक आउट करें, तता धर्मशाला के लिए प्रस्थान करें डल होजी से धर्मशाला की दूरी लगभग 117 किलोमेटर है टेक्सी का किराया 2000 रुपे के करीब लगता है रास्ते में ही आप किसी अच्छे से ढाबे पर भोजन कर लें यदि आप रास्ते में साइट सिंग करते हुए तथा रुकते रुकते हुए भी आएंगे तो आप चार से पांच बज़ तक आराम से डलोजी से धर्मशाला पहुँच जाएंगे गोरतलभे की डलोजी शहर अलग-अलग उचाईयों के साथ उपरी और निचले डिवीजनों की रुप में बटा हुआ है निचला डिवीजन धर्मशाला शहर कहलाता है जबकि उपरी डिवीजन को मेकलोड गंज के नाम से जाना जाता है मेकलोड गंज में दलाई लामा रहते हैं धर्मशाला पहुँचने के बाद आप अपनी आनलाइन बुक होटल में चेक इन करें तथा शाम की चाय या कौफी का आनल ले इसके बाद आप पेदल पेदल धर्मशाला के बाजार तक घूमाईए इसके बाद आप अपनी होटल में डिनर करें तथा रेस्ट करें इस प्रकार आपकी यात्रा का पाचवा दिन समाप्त होता है चटवे दिन आप सुबह जल्दी से ब्रेकफास्ट कर लें तथा होटल से या टेक्सी स्टेंड से धर्मशाला, मेकलोड गंज तथा आजपास के टूरिस्ट स्पॉर्ट्स गूमने के लिए टेक्सी बुक कर लें टेक्सी का किराया लगबग 2000 रुपे पड़ेगा सबसे पहले आप धर्मशाला का क्रिकेट स्टेंडियम देखने जाएं यह स्टेंडियम चारो ओर से बरफीले पहाडों से गिरा हुआ है तथा इसे दुनिया का सबसे खुबसूरत क्रिकेट स्टेंडियम भी कहा जाता है यह स्टेडेम सुबह के समय बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है इसलिए सबसे पहले आप इसे ही देखने जाईएगा इसके बाद आप युद्स मारक, जौला मुखी देवी मंदिर, भाक्सु फाल्स तता नामग्याल मठ हादी देखने जाए नामग्याल मठ में दलाईलामा रहते हैं नामग्याल मठ देखने के बाद आप किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में लंच करें इसके बाद आप टेक्सी से मसरूर रॉक का टेमपल देखने जाए यह टेमपल धर्मशालास से 32 किलोमेटर दूर है यहाँ आने जाने तथा इसे देखने में आपको लगबग 3 घंटे का समय लगेगा मसरूर रॉक का टेमपल बहुती सुन्दर जगह परिस्थी थे आप अपना टाइम मेनेजमेंट इस प्रकार कीजिएगा कि आप मसरूर रॉक का टेमपल देखने जा सके इसे धर्मशाला में हिंदूों की जन्नत भी कहा जाता है इसके बाद आप धर्मशाला में वापस आकर अपनी होटल में डिनर करें तथा अपनी होटल में रेस्ट करें इस प्रकार आपकी यात्रा का छटा दिन समाप्त होता है साथवे दिन आप सुबह अपने होटल में ब्रेकफास्ट करें तथा चेक आउट करें इसके बाद आप बस स्टेंड अथवा एरपोर्ट पर टेक्सी से आ जाएं तथा अपने ग्रह नगर की ओर प्रस्थान करें यदि आप बस से यात्रा कर रहे हैं तो धर्मशाला से दिल्ली की बस से दूरी लगबख 491 किलोमेटर है तथा यात्रा में लगबख 10 गंटे का समय लगता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली जाना चाहते हैं तो निकटतम हवाई एड़ा धर्मशाला से लगबक 13 किलमेटर दूर गगल में स्थी थे गगल हवाई एड़ा धर्मशाला को एर इंडिया स्पाइस जेट आदी की उड़ानों की मदद से दिल्ली से जोड़ता है एक बात और ध्यान रखें कि आप अपनी इस यातरा की शुरुवाद धर्मशाला से भी कर सकते हैं जैसे आप अपने ग्रह नगर से सबसे पहले धर्मशाला आएं उसके बाद डलोजी जाएं वहाँ से खजियार जाएं तथा अंत में पठान कोट से वापस अपने ग्रह नगर की और प्रस्थान करें खजियार डलोजी तथा धर्मशाला की यात्रा करने के लिए मार्च से जून तक का समय आइडियल समय होता है खजियार डलोजी तथा धर्मशाला में इस समय न ज़्यादा ठन पड़ती है तथा न ज़्यादा गर्मी अब हम इस साथ दिन की खजियार डलोजी धरमशले यातरा के अधिक्तम खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का ट्रेन तथा बस का कुल किराया लगबग 5,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का टेकसी का कुल किराया लगबग 11,000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का होटल का किराया 7000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का भोजन का खर्च 12000 रुपे चार लोगों का साथ दिन का साइट सींग तथा एक्टिविटी का खर्च लगबग 10,000 रुपे चार लोगों का खजियार डलोजी धर्मशाला में साथ दिन का अधिक्तम कुल खर्च लगभग 45,000 रुपे इसे चार से भाग देने पर प्रतिविक्ति अधिक्तम कुल खर्च 11,250 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 11,250 रुपे में शांदार तरीके से टेक्सी को शामिल करते हुए खजियार डलोजी धर्मशाला घूम सकते हैं यदि आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च केवल 7,000 रुपे ही आएगा तो अब इंतजार मत कीजे जल्दी ही खजियार डलोजी धर्मशाला घूमने का प्लान बनाईए जदी आपको हमारी जानकरी सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक्यू